उत्तर प्रदेश में बीजेपी की पूर्ण बहुमत वाली सरकार तो बन गई, लेकिन आज भी बहुत सारी चुनौतियाँ उसके सामने विद्यमान है। और उसमें से सबसे बड़ी चुनौती ये रही कि उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को बना दिया गया, जिससे हिंदुओं और मुसलमानों दोनों समुदायों में एक बहुत बड़ी बदलाव की संभावनाएँ बन रही है। बहुत सारे प्रत्यक्षदर्शियों, बहुत सारे हमारे विद्वानों का कहना है कि जैसे ही योगी आदित्यनाथ ने अपने सीएम के कुर्सी संभाली, उसके साथ ही उत्तर प्रदेश का बदलाव बहुत तेज़ी से होना शुरू हो गया। अभी हाल ही में देख लीजिए, जिन्होंने एक रोमियो स्क्वाड बनाया है, तो वैसे काबिल तारीफ़ वाली वर्क, लेकिन इसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं, बहुत सारी समस्याएँ हैं जो पब्लिक झेल रही है। और उसमें सबसे बड़ी समस्या ये है कि आखिर ये कैसे पहचानते हैं कि कोई रोमियो है, कोई लड़कियों को छेड़ रहा है या परेशान कर रहा है। अभी दो दिन पहले की ही वाकया है कि एक भाई बहन को पकड़ कर जबरन उनको थाने में लेकर चला जाया गया। उनके लाख कहने के बावजूद भी कि वो भाई बहन है, किसी ने मानने पर भी इनकार कर दिया। सबने ये कहा कि नहीं, ये गलत बोल रहे हैं। और बाद में फिर उनके परिवार वालों ने इस खबर को सुना और देन फिर आने के बाद इस चीज़ को पुष्टि की कि नहीं, ये दोनों भाई बहन ही हैं। तो आखिर सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये कैसे पहचानते हैं कि कौन से मनचले हैं, कौन से सभ्य लोग हैं, कोई अपने परिवार के साथ जा रहा है, कोई अपने घर वालों के साथ रह रहा है। तो क्या ये आप लोगों के हिसाब से सही है? मैं मानता हूँ कि महिलाओं को सुरक्षा देना ज़रूरी है, लेकिन उस सुरक्षा के आड़ में दूसरे लोगों को परेशान करना, आम पब्लिक को डिस्टर्ब करना, ये कहाँ की न्याय है? दूसरा एक और भी सबसे बड़ी मुद्दा अभी जो राम मंदिर को लेकर के चल रही है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दिया। सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि इस मसले को बातचीत के हिसाब से अपने दोनों समुदाय बातचीत करके और इसका निवारण निकालें, लेकिन आज तक इसका कोई निवारण निकल नहीं पाया। लोगों को लग रहा है कि योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश में सीएम बनकर आए तो अब राम मंदिर बनना तय हो चुका है, लेकिन आज भी मुसलमान समुदाय जो है इसके खिलाफ खड़े हैं। उनका मानना ये है कि राम जब थे ही नहीं तो फिर मंदिर किस लिए। और उसी तरह हिंदुओं का कहना है कि मुसलमानों ने, जैसे बाबर ने हमारे राम मंदिर को ध्वस्त करके अपना मस्जिद बनाया। तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है अपने आप में। लोगों से भी जानना चाहेंगे कि आखिर इसका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, क्या है इसका समाधान।
क्या वहाँ वाकई में राम मंदिर बनना चाहिए या फिर वैसे ही जैसे नमाज पढ़ने के लिए मुसलमानों ने कहा कि मुझे वहाँ एक मस्जिद की ज़रूरत है, तो ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। हालांकि राम मंदिर बने ना बने, लेकिन योगी आदित्यनाथ के सीएम बनने से उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर में काफ़ी सुधार भी हुआ है। और आते ही उन्होंने बहुत सारे जैसे बूचड़खाने बंद कराए, जिससे पशु बलि और ये पशुओं को काट कत्ल कर कत्ल खाने में भी जो भी चीज़ें होती थी, इन सब चीज़ों को बंद करने से भी बहुत सारी सकारात्मक ऊर्जा मिली है और लोगों में एक अच्छा संदेश भी गया है। लेकिन ये चुनौती बड़ी नहीं है, इससे भी बड़ी चुनौती ये है कि क्या उत्तर प्रदेश में वाकई योगी आदित्यनाथ अपना राज्य कायम कर पाएंगे? क्या वो अपना राज्य सुचारू रूप से चला पाएंगे? क्या वो आज राम मंदिर पर जो लोगों की निगाहें बनी हुई है, जो लोग उनकी तरफ देखते हैं कि आखिर राम मंदिर आज आदित्यनाथ योगी या बीजेपी सरकार मिल करके बना देगी, तो क्या ये इसमें खरा उतरेंगे? इन सब सवालों का जवाब जानने के लिए बने रहिए बिग न्यूज़ इंडिया के साथ। मैं दीपक कुमार विशाल।